अम्रत्धारा की मुख्य विशिष्टा यही है कि इसका शरीर पर कोई विशाक्त प्रभाव नहीं पड़ता। खास कर इन विमारियों जिसे लू लगना, जी मचलाना, श्वास लेने में कठिनाई, उदर, शूल, अफ्रा, अतिसार, अजिन, दंत, शूल, सीर दर्ध, किट दंश, शोद, आधी में इसका प्रयोग किया जाता है। आईए इस वीडियो में जानते हैं अमरद्धारा से होने वाले दस पायदे है। से पांच मीट में ही हिचकी में फायदा होता है। एक चाई के चममच प्याश की रस में दोबुद अमरद्धारा डाल कर पीने से हेज़ा रोग में लाब होता Harrison, दोबुद अमरद्धारा ललाटर में से सेखदर्ध में फायदा होता है। छटा, दस ग्राम वेसलीन में चारबूंद अम्रद्धारा मिला कर सभी प्रकार की शरीर दर्द में मालिश करने से दर्द ठीक हो जाता है, फटी हुई बिवाई और फटे होट पर लगाने से भी फायदा होता है साथवा, पांस साथ बून अम्रद्धारा एक चमच अद्रक की रस में मिला कर लेने से दस तठीक हो जाती है आठवा, ठंडे पानी में चार सिबून अम्रद्धारा डाल कर सुभो शाम पीने से श्वास, खासी, दमा और श्रेयरोग में फायदा मिलता है नवा, जहरीले कीट के काटने पर अम्रद्धारा मसेलने से दर्द में राहत मिलती है दसवा, एक से दो बून अम्रद्धारा थोड़े से पानी में मिला कर चालो पर लगाने से फायदा होता है भर उन्था जब बूव़े। हो ज conventionize दिय वायआ मिलता है भर उन्याम को राहती है हो प्रहें अर्वल को फ्रिड़े कार फ़ारा मिलता है कर भर उन्यादा भलस को इस दरीट है कर दो कर दो